हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं docker on linux. तो यहाँ पर हम वीडियो में देखने वाले हैं, इस वीडियो में कि Dockerfile का हम कैसे यूज करेंगे। अगर हम कंपोज docker-compose का यूज कर रहे हैं तो वहाँ पर Dockerfile का हम कैसे यूज करें, करेंगे वो देखने वाले हैं, कैसे हम बिल्ड करेंगे उसको फाइल, Dockerfile को। तो मैं चला जाता हूँ अपने फोल्डर में। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर अब आगे चलकर आपको Dockerfile बनानी पड़ सकती है काफ़ी सारी, जैसे पीएचपी का अलग हो गया, माइस्क्यूएल का अलग हो गया, अब उसमें एक्सटेंशंस वगैरह डाउनलोड करनी पड़ सकती हैं, इंस्टॉल करनी। तो सबसे पहले मैं docker compose dot Y M L को ओपन कर लेता हूँ, जैसे लास्ट वीडियो में आपने देखा था। तो अभी तक तो मैं यहाँ पर इमेज यूज कर रहा था डायरेक्ट, जैसे वेब के अंदर आपने देखा इमेज, तो मैं अब मैं यहाँ नहीं लिखूंगा क्योंकि मुझे काफ़ी रिक्वायरमेंट होगी आगे चलकर। मैं माइस्क्यूएल जो एक्सटेंशन है वो भी मैं इंस्टॉल करना चाहूँगा उसमें। तो मैं यहाँ से एक, एक इमेज देखा, दिखा देता हूँ आपको, जिस इमेज का मुझे यूज करना है। तो अगर आप डायरेक्ट इमेज यूज करेंगे तो उसमें चेंजेस तो कुछ कर नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर एक Dockerfile मुझे बनानी पड़ेगी इमेज बिल्ड कराने के लिए। तो इमेज कैसे बिल्ड करना है वो आप देख चुके हैं पहले। तो मैं ये इमेज ले लेता हूँ दोस्तों, ये मेरी जो इमेज है गिट हब पर ये मिल जाएगी। तो मैंने इमेज में कुछ चेंजेस किया है, उसके बाद गिटहब पर मैं इसको पुश कराया था, तो उसको मैं पुल करा रहा हूँ। पुल तो मैं करा चुका हूँ, मेरे पास है, तो मैं यहाँ पर इसको यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैंने एक बनाई है Dockerfile. तो Dockerfile में मैंने एक सिंटैक्स लिख दिया है, सिंटैक्स कि ये इमेज मुझे यूज करनी है, ठीक है। यहाँ तक तो ठीक है सब। अब आगे बढ़ते हैं और docker-compose को मैं एक बार ओपन कर लेता हूँ, docker compose dot YAML file को, और यहाँ मुझे चेंज करना पड़ेगा और यहाँ देना पड़ेगा मुझे बिल्ड, और मुझे उसका पाथ देना पड़ेगा Dockerfile कहाँ पर है जो मैंने भी बनाई है। तो जो करंट डायरेक्टरी के अंदर ही है फिलहाल तो, जिसमें ये फाइल पड़ी है कंपोज डॉट वाई एम एल, तो वहीं पर Dockerfile है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ डॉट लगा देता हूँ। तो करंट उसके लिए आपको इतना तो आपको आता है। तो मैं अभी फ़िलहाल के लिए इसको हटा देता हूँ और ध्यान से इसको ध्यान देना है इसमें, ठीक है। तो मैं यहाँ पोर्ट मैंने एट जीरो एट वन कर लिया है क्योंकि जीरो जीरो एट जीरो कहीं बिजी है। तो देखिए यहाँ पर एक एरर आ रही है, जैसे ही मैंने docker compose up minus D command चलाया है तो यहाँ पर एक एरर शो कर रहा है, पार्सिंग एरर है। कोई बात नहीं, कुछ यहाँ मिस्टेक लग रही है मुझे सिंटैक्स में, तो अभी देख लेते हैं, ओपन कर लेते हैं Dockerfile को। तो docker compose यामल को नहीं, ये देखिए यहाँ पर ये कॉलन जो होता है ये फालतू लगा हुआ था, इसको हटाना है। उसके बाद में फिर से अप docker पी एस माइनस ये देखा मैंने कोई भी कंटेनर नहीं खड़ा हुआ है। फिर से मैंने चलाया तो इमेज देखिएगा। अब यहाँ पर पहला स्टेप हुआ है इमेज बिल्ड, कोई भी चेंज नहीं था, ये बिल्कुल ऐसी की ऐसी इमेज है, आईडी भी कोई चेंज नहीं होगी। यहाँ दिखा देता हूँ मैं आपको, तो इमेज में कोई चेंज नहीं है, जो जैसी इमेज थी मैंने वैसी यूज की अभी। तो इसको मैं अगर docker compose में भी अगर मैं इसको यूज कर लेता तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अब आगे चलकर देखेंगे इसमें क्या अंतर आएगा। तो फिलहाल में मैंने कंटेनर खड़ा किया, जैसे मैं एंटर करूंगा तो इस इमेज में मैं पहले से चेंजेस करके गिटहब पर ले गया था, सॉरी गिट docker हब पर, सॉरी गिटहब बोला मैंने पहले या docker हब, docker हब की बात कर रहा हूँ मैं। तो docker हब पर मैंने वहाँ पर ले गया था, वहाँ से मैंने पुल किया इसको। तो मैंने पहले अगर शायद गलती से गिटहब बोल दिया होगा तो वो गलत मैंने बोला था, docker हब है, ठीक है, जहाँ पर इमेज को पुश कर सकते हैं और पुल कर सकते हैं वहाँ से। मैं इस इमेज को चेंज कर लेता हूँ, एक फ्रेश इमेज लगा देता हूँ जिसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो अब इसको मैं docker compose डाउन कर लेता हूँ पहले, ये तो मैं करना भूल गया, इससे सारे कंटेनर्स बंद हो जाएंगे और रिमूव हो जाएंगे। अब मैं फिर से चला देता हूँ आपको docker compose आपको, तो कंटेनर फिर से खड़ा हो गया एक। अभी फ़िलहाल हम एक ही कंटेनर यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं देखिएगा अभी ये इमेज नहीं आनी चाहिए क्योंकि मैंने दूसरी इमेज यूज कर रहा हूँ eight P H P eight point zero latest. तो अब इसमें ये जो बेस इमेज है वो फ्रेश है, इसमें मैंने कोई चेंज नहीं किया, मैं ज्यों की त्यों जो है इसको मैं यूज कर रहा हूँ। तो यहाँ पर कोई भी कुछ भी ऐसा पेज नहीं आना चाहिए। मैंने इसको अप किया तो देखिए यहाँ पर मैंने रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको, पेज को। तो अभी मेरा वाला क्यों आ रहा है, इसमें एक गड़बड़ ये है कि मेरा वाला क्यों अभी ये शो कर रहा था मेरा पेज, क्योंकि जो इमेज हमने पहले से बनाई हुई है, ठीक है, तो वो पहले से उस नाम से बिल्ड हो रखी है। जो वेब सर्विसेज हम बना रहे हैं वो उस नाम से बिल्ड हो रही है, ठीक है। हमें कुछ चेंज करना पड़ेगा। देखिए अभी वही इमेज आ रही है, कोई चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना होगा, जबकि हमने Dockerfile में इमेज को चेंज कर दिया है, तो इमेज तो हमने चेंज कर दी दोस्तों, लेकिन जो सर्विसेज का नेम है जिस नाम से बनी है वो तो आपका वो यूज हो रहा है अभी। तो मुझे क्या चेंज, ये तो ठीक है बिल्कुल। तो मैं ऐसा कर लेता हूँ, या तो मुझे पहले वाली इमेज को डिलीट करना होगा जो पहले बनी है, ठीक है। मैं दूसरी इमेज चेंज करके देख लेता हूँ। चलिए मैंने कर लिया, तो कोई देखते हैं क्या फ़र्क पड़ता है, और देखते हैं कि मेरी जो पहली इमेज मैंने यूज़ किया वही क्यों आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ पहले। तो यहाँ तो बिल्कुल ठीक लग रहा है, बिल्कुल ठीक है। और docker compose up minus D फिर से चला देता हूँ, तो कंटेनर फिर से खड़ा हो जाता है एक जो मैंने बनाया। फिर से वही देखिए कोई चेंज नहीं आ रहा है, जबकि मैं इमेज चेंज कर चुका हूँ। तो मैं यहाँ पर सर्विस का नेम चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो अब ये सर्विस का नेम मैंने चेंज किया तो क्या हो रहा था कि जो पहले इमेज थी सर्विस का मुझे देखिए अब यहाँ पर ठीक चल रहा है, अब वो वाली इमेज आ गई जो मैंने चेंज किया। तो इस तरह से जो भी इमेज लेंगे आप चेंज करेंगे। ये तो डिफ़ॉल्ट पेज वहाँ पर शो हो गया, ठीक है। तो अभी हमने कोई भी चेंज नहीं किया तो वही ऐसे ही आएगा। अब आप यहाँ कोई भी इमेज चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल यही, ठीक है। दरअसल वो सर्विस और जो नेटवर्क है, सर्विस है, सर्विस का नेम हमने चेंज नहीं किया था, उसी सर्विस से हमारी पहले इमेज चली हुई थी, तो मैंने सर्विस का नेम चेंज किया। और भी मैं आगे दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो में क्या क्या।